जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है rajniti expert में। ये हम मैराथन क्लास पढ़ेंगे। इसमें राजस्थान जो जीके है उसके जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं उन सभी को पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। राजस्थान का गठन कब हुआ था? 1 नवंबर 1956 को। राजधानी क्या है? जयपुर। जनसंख्या कितनी है राजस्थान की? छह करोड़ पिचासी लाख अड़तालीस हजार चार सौ सैंतीस। और देश में स्थान कौन सा है? तो आठवां। क्षेत्रफल कितना है? तो क्षेत्रफल है तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर। कुल जिले कितने हैं? तो जिले हैं 50। राज्य का प्राचीन नाम, अगर आपसे प्राचीन नाम पूछा जाए तो मरुकांतर और राजपुताना। ये किसने कहे थे, ये हमने हमारी पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। ये सारे फैक्ट आपको जनसंख्या वाले वीडियो में मिल जाएंगे। राज्य की आकृति कैसी है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है एग्जाम में आपसे, इंपॉर्टेंट है। विषम चतुर्भुज, ठीक है, कैसी है? विषम चतुर्भुज पतंगाकार, जो पतंग का आकार होता है इस प्रकार से ऐसी आकृति है राजस्थान राज्य की। उच्च न्यायालय कहाँ है? तो ये जोधपुर में है, आपको जयपुर नहीं करना है। जोधपुर जो उच्च न्यायालय है उसकी एक पीठ स्थापित की गई है कहाँ पर? जयपुर में। तो जोधपुर जो उच्च न्यायालय है उसकी पीठ कहाँ पर है? तो जवाब होगा जयपुर में। और उच्च न्यायालय पूछा जाए तो जवाब आएगा जोधपुर। राजकीय पशु कौन सा है? चिंकारा। राजकीय पक्षी गोडावण। राजकीय घरेलू पशु अगर पूछा जाए तो ऊंट है। काफी लोग बकरी करते हैं लेकिन बकरी नहीं है, राजकीय घरेलू पक्षी ऊंट है। राजकीय वृक्ष खेजड़ी। राजकीय पुष्प क्या है? रोहिड़ा के फूल। राजकीय लोक नृत्य कौन सा है? घूमर। कौन सा है? घूमर। अब कुछ सामान्य जानकारी जिनसे आपके बेसिक क्वेश्चन हर एग्जाम में बनते हैं। राजस्थान में कुल संभाग कितने हैं? 10। पहले कितने थे? 7। कौन कौन से हैं? सीकर, पाली, बांसवाड़ा, जयपुर, जोधपुर, अजमेर, कोटा, उदयपुर, बीकानेर और भरतपुर। राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है? तो बास्केटबॉल। राजस्थान का लोक नृत्य घूमर। राज्य की विधायिका कैसी है? अगर सरकार की संरचना पूछी जाए तो वो कैसी है? एक सदनात्मक, यानी कि विधानसभा। जो राजस्थान राज्य की विधायिका है उसमें एक सदन है।
ठीक है, और उसका नाम क्या है? विधानसभा। अगर विधान परिषद पूछा जाए तो वो राजस्थान में नहीं है। राज्य में राज्यसभा सीट कितनी है? तो दस है। राज्य में लोकसभा सीटें कितनी है? पच्चीस है। राज्य में विधानसभा सीट कितनी है? दो सौ। राजस्थान विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे नरोत्तम लाल जोशी। राजस्थान विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो लाल सिंह शक्तावत। राजस्थान विधानसभा के प्रथम विपक्ष के नेता जसवंत सिंह। ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं तो आप इनको अच्छे से ध्यान में रखें। राजस्थान विधानसभा के प्रथम प्रोटेम स्पीकर कौन थे? महाराव संग्राम सिंह। राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो टीकाराम पालीवाल। राजस्थान की पहली महिला सांसद श्रीमती शारदा भार्गव। और ये कौन से सदन में थी? राज्यसभा में। कौन? श्रीमती शारदा भार्गव, पहली महिला सांसद। राजस्थान की पहली महिला लोकसभा सदस्य कौन थी? तो महारानी गायत्री देवी। ये इंपॉर्टेंट है, इनको आप याद रखें, महारानी गायत्री देवी। राज्यसभा के लिए मनोनीत पहले राजस्थानी तो वो कौन थे? डॉक्टर नारायण सिंह। राज्य से सर्वाधिक बार निर्वाचित राज्यसभा सदस्य कौन थे? तो रामनिवास मिर्धा और जसवंत सिंह। कितनी कितनी बार है? चार चार बार। चार चार बार रामनिवास मिर्धा और चार बार जसवंत सिंह। राज्य से सर्वाधिक बार निर्वाचित महिला राज्यसभा सदस्य कौन थी? तो श्रीमती शारदा भार्गव। ठीक है, ये पहली महिला सांसद भी थी राजस्थान की और ये सबसे ज्यादा निर्वाचित होने वाली महिला सांसद भी थी, तीन बार। राज्य से अनुसूचित जाति की पहली महिला जो लोकसभा सदस्य बनी वो कौन थी? श्रीमती सुशीला बंगारू। ठीक है, कहाँ से थी? जालोर से। राज्य से अनुसूचित जनजाति की पहली महिला लोकसभा सदस्य कौन थी? तो वो थी श्रीमती उषा मीणा। ठीक है, और ये कहाँ से संबंध रखती थी? सवाई माधोपुर से। कुल जिला परिषदें पूछी जाएं तो तैंतीस हैं। नगर निगमों की संख्या कितनी है राजस्थान में? ग्यारह। कुल पंचायत समितियां हैं तीन सौ बावन। कुल ग्राम पंचायतें हैं ग्यारह हजार दो सौ तिरासी। जिला परिषद सदस्य एक हजार चौदह। पंचायत समिति सदस्य छह हजार दो सौ छत्तीस। सर्वाधिक गांव वाला जिला कौन सा है? तो श्री गंगानगर। ठीक है, और सबसे कम गांव वाला जिला सिरोही। राज्य में राज्य वित्त पोषित विश्वविद्यालयों की संख्या अगस्त 2023 का डेटा है ये उनतीस थी। और राज्य में निजी विश्वविद्यालयों की संख्या अगस्त 2023 में बावन। अब आप पूछेंगे सर वित्त पोषित विद्यालय विश्वविद्यालय क्या होता है? तो वित्त पोषित विश्वविद्यालय होते हैं जिनमें कुछ शेयर तो प्राइवेट होता है, बाकी का सरकारी होता है। अर्थात मैक्सिमम जो शेयर हैं वो किसके होंगे? सरकार के।
राजस्थान के एकीकरण के विभिन्न चरण। एकीकरण से हर बार आपसे एक से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पहला चरण एकीकरण का ये कब संपन्न हुआ था? 18 मार्च 1948 को। और इसको नाम क्या दिया गया था? तो मत्स्य संघ। ठीक है, राजस्थान को जो पहला नाम दिया गया था वो क्या था? मत्स्य संघ एकीकरण में। इस प्रथम एकीकरण में कौन कौन सी रियासतें या ठिकाने या क्षेत्र शामिल हुए थे? तो अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और जो नीमराना ठिकाना था वो। आपको ये सारे याद होने चाहिए, आपसे पूछ लिए जाएंगे कि प्रथम चरण में इनमें से कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं हुआ और आपको एक ऑप्शन अलग दे दिया जाएगा, तो आपको याद होने चाहिए। मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री भी पूछ लिए जाते हैं कई बार। तो प्रथम चरण में कौन थे? शोभाराम कुमावत। और ये कहाँ से संबंध रखते थे? अलवर से। अब ये आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि इनमें से अलवर से संबंध रखने वाले प्रथम चरण के मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री कौन थे? तो आपको जवाब पता होना चाहिए, शोभाराम कुमावत। राजप्रमुख कौन थे उस समय? महाराज उदयभान सिंह। और ये कहाँ से संबंध रखते हैं? धौलपुर, अलवर से। ठीक है, इसके बारे में कुछ विशेष चीजें क्या है? तो इसका नामकरण किया था के एम मुंशी ने, तो ये नामकरण भी आपसे पूछा जाता है। और इसका उद्घाटन किसने किया था? एन वी गाडगिल ने। ठीक है, किसने किया था? एन वी गाडगिल ने। दूसरा चरण 25 मार्च 1948 को संपन्न हुआ था और दूसरे चरण को नाम क्या दिया गया था? राजस्थान संघ। ठीक है, आपको नाम भी याद होने चाहिए। पहला मत्स्य संघ है, दूसरा राजस्थान संघ है। इसमें कौन कौन से क्षेत्र थे? कोटा, बूंदी, झालावाड़, टोंक, किशनगढ़, शाहपुरा, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर और कुशलगढ़ ठिकाना। इन सब को मिलाकर क्या बनाया गया? राजस्थान संघ। इसके प्रधानमंत्री कौन थे? गोकुललाल असावा। और ये कहां से संबंध रखते हैं? शाहपुरा से। ये शाहपुरा जयपुर वाला नहीं, ये शाहपुरा भीलवाड़ा वाला है। राजप्रमुख कौन थे इसमें? महाराज भीम सिंह। ठीक है, कहां से संबंध रखते थे? कोटा से। इसका उद्घाटन किसने किया था? तो एनवी गाडगिल ने। ठीक है, उद्घाटनकर्ता कौन है इसके? एनवी गाडगिल। तृतीय चरण, ठीक है, तीसरे चरण में क्या क्या हुआ था? तो तीसरा चरण संपन्न हुआ था 18 अप्रैल 1948 को और नाम क्या दिया गया इसको? संयुक्त राजस्थान। जो पूर्व राजस्थान संघ जो दूसरा चरण था उसमें किसको मिलाया गया? उदयपुर रियासत उसमें शामिल की गई। ठीक है, और इसके प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री कौन थे? तो माणिक्य लाल वर्मा, जो उदयपुर से संबंध रखते हैं। ठीक है, कौन थे? माणिक्य लाल वर्मा। राजप्रमुख कौन थे? महाराणा भूपाल सिंह, उदयपुर वाले। ठीक है, और उद्घाटनकर्ता कौन थे इसके? पंडित जवाहरलाल नेहरू। कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू।
नेक्स्ट है चतुर्थ चरण, मतलब चौथा चरण। जो चौथा चरण है वो संपन्न कब हुआ? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। और इसको नाम क्या दिया गया? वृहद राजस्थान। ठीक है, राजस्थान में जयपुर, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर इसमें शामिल किए गए थे। इसमें प्रधानमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री जयपुर से। राजप्रमुख कौन थे इसमें? सवाई मानसिंह द्वितीय। ठीक है, कौन थे? सवाई मानसिंह द्वितीय। उदयपुर के भूपाल सिंह को महाराज प्रमुख की उपाधि इसमें दी गई थी। आपको याद होना चाहिए उदयपुर के जो भूपाल सिंह थे उनको कौन सी उपाधि दी गई थी? कौन सी दी गई थी? महाराज प्रमुख की। उद्घाटनकर्ता कौन थे? सरदार पटेल। ठीक है, कौन थे? सरदार पटेल। पांचवा चरण 15 मई उन्नीस सौ उनचास को संपन्न हुआ। संयुक्त व्रत राजस्थान। ठीक है, वृहद राजस्थान में मत्स्य संघ शामिल किया गया। अब जो इससे पहले बनाया था चौथा चरण प्लस मत्स्य संघ, इन दोनों को मिलाकर क्या बनाया गया? संयुक्त व्रत राजस्थान। इसमें मुख्यमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री। राजप्रमुख कौन थे? सवाई मानसिंह द्वितीय। ठीक है, डॉक्टर शंकर राव देव समिति की सिफारिश से मत्स्य संघ इसमें शामिल किया गया। अब क्वेश्चन आपके लिए कैसे बन सकता है कि जो वृहद राजस्थान था उसमें मत्स्य संघ किसकी सिफारिश से शामिल किया गया? डॉक्टर शंकर राय देव समिति की सिफारिश पर। नेक्स्ट है छठा चरण। ठीक है, ये संपन्न हुआ था 26 जनवरी 1950 को। इसको नाम क्या दिया गया? राजस्थान संघ। सिरोही का राजस्थान में इसमें विलय हुआ आबू दिलवाड़ा को छोड़कर। ठीक है, आप जो आबू दिलवाड़ा क्षेत्र है इसको छोड़ के जितना भी सिरोही बसता है पूरे का इसमें विलय कर दिया गया। प्रधानमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री। और राजप्रमुख महाराज सवाई सिंह द्वितीय इसमें राजप्रमुख थे। और राजस्थान को कैसा राज्य बनाया गया? बी श्रेणी का राज्य। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि राजस्थान को बी श्रेणी का राज्य एकीकरण के कौन से चरण में बनाया गया? तो आपको पता होना चाहिए छठे चरण में। सातवां और लास्ट चरण ये कब संपन्न हुआ? 1 नवंबर 1956 को। आधुनिक राजस्थान या का जो वर्तमान स्वरूप है ये कब बना था? 1 नवंबर 1956 को। इसमें क्या शामिल किया गया था? अजमेर, मेरवाड़ा, आबू दिलवाड़ा जो सिरोही का क्षेत्र था वो, और मध्य प्रदेश का एक जिला है मंदसौर, इसकी जो भानपुरा तहसील है इसका एक क्षेत्र है सुनील टप्पा। ठीक है, कौन सा क्षेत्र है? सुनील टप्पा। तो मध्य प्रदेश का जो एक क्षेत्र है सुनील टप्पा, वो अजमेर, मेरवाड़ा और आबू दिलवाड़ा सिरोही का क्षेत्र ये इसमें शामिल किए गए।
और झालावाड़ का सिरोंज उपखंड है वो मध्य प्रदेश को दिया गया। ठीक है, आपको नाम याद होना चाहिए, सिरोंज उपखंड झालावाड़ का मध्य प्रदेश को दिया गया और मध्य प्रदेश का जो सुनील टप्पा है वो राजस्थान में शामिल किया गया। ठीक है, और मुख्यमंत्री कौन है? मोहनलाल सुखाड़िया। राजप्रमुख, राजप्रमुख पद इसमें समाप्त कर दिया गया, राज्यपाल का जो पद है वो प्रारंभ किया गया। अब पहले राज्यपाल कौन बने? तो सरदार गुरमुख निहाल सिंह। ठीक है, सातवें संशोधन से राज्यों की श्रेणियां समाप्त कर दी गई राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर। तो आपसे ये क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि राजस्थान में या फिर भारत में राज्यों की जो श्रेणियां थी वो किस आयोग की सिफारिश से समाप्त की गई? तो वो की गई थी राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश से। नेक्स्ट है राजस्थान की भौगोलिक सीमा रेखा। तो मध्य प्रदेश के साथ कौन से जिले स्पर्श करते हैं या अपनी सीमा साझा करते हैं? तो मध्य प्रदेश के साथ जो सीमा साझा होती है राजस्थान की वो है 1600 किलोमीटर। सर्वाधिक अगर आपसे पूछा जाए तो मध्य प्रदेश से। और जिले कितने लगते हैं इसमें? 10 जिले, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, कोटा, बारां, झालावाड़, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़। ठीक है, ये 10 जिले हैं, ये मध्य प्रदेश के साथ 1600 किलोमीटर की जो सीमा है वो साझा करते हैं। दूसरा है पंजाब। पंजाब कितनी करता है? 89 किलोमीटर। और जिले कितने हैं इसमें? दो, हनुमानगढ़ और श्रीगंगानगर। हरियाणा करता है एक हजार दो सौ बासठ किलोमीटर। आठ जिले इसमें शामिल हैं, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, नीमका थाना, कोटपुतली, बहरोड, खैरथल, तिजारा, अलवर और डीग। ठीक है, ये आठ जिले राजस्थान के हरियाणा के साथ सीमा साझा करते हैं, एक हजार दो सौ बासठ किलोमीटर। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश, ये करता है 877 किलोमीटर। दो जिले इसमें सीमा साझा करते हैं, ये डीग भरतपुर एक ही है और धौलपुर। नेक्स्ट है गुजरात, 1022 किलोमीटर, छह जिले इसमें सीमा साझा करते हैं, बाड़मेर, सांचौर, सिरोही, उदयपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा। अब भौगोलिक स्थिति की बात करें तो अक्षांशीय स्थिति कितनी है? 23 डिग्री 3 मिनट उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री 12 मिनट उत्तरी अक्षांश। देशांतरीय स्थिति पूछी जाए तो 90 डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर से 78 डिग्री 17 मिनट पूर्वी देशांतर। स्थलीय सीमा पूछी जाए अगर राजस्थान की 5920 किलोमीटर। ठीक है, कितनी है? 5920 किलोमीटर। अंतर्राष्ट्रीय सीमा पूछी जाए तो 1070।
कौन कौन से जिले करते हैं? तो श्रीगंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई पूछी जाए तो 826 किलोमीटर। इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई पूछी जाए तो आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला दूदू, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला जैसलमेर। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला पूछा जाए तो दूदू और सबसे बड़ा पूछा जाए तो जैसलमेर। सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान माउंट आबू, सर्वाधिक वर्षा वाला जिला पूछा जाए तो झालावाड़। इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। वर्षा वाला स्थान पूछा जाए तो माउंट आबू और जिला पूछा जाए तो झालावाड़। न्यूनतम वर्षा वाला जिला पूछा जाए तो जैसलमेर। प्राचीनतम पर्वत कौन सा है राजस्थान में? अरावली। सबसे निकट बंदरगाह कौन सी लगती है राजस्थान के? तो कांडला बंदरगाह गुजरात। ठीक है, थार मरुस्थल का प्रतिशत पूछा जाए तो इकसठ किलोमीटर। राजस्थान के भौगोलिक प्रदेश की संख्या, तो राजस्थान में कितने प्रकार के भौगोलिक जो प्रदेश हैं तो वो है चार। पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, अरावली पर्वत प्रदेश, पूर्वी मैदान प्रदेश और दक्षिणी पर्वतीय पठार प्रदेश। ठीक है, इस प्रकार से चार भौगोलिक प्रदेश राजस्थान में है। नेक्स्ट है राजस्थान की ऊंचाई वार दस प्रमुख पर्वत चोटियां। ठीक है, जो सबसे ऊंची दस प्रमुख चोटियां हैं राजस्थान की वो कौन कौन सी हैं? तो सबसे पहले है गुरु शिखर। कौन से जिले में स्थित है ये? सिरोही में। इसकी ऊंचाई कितनी है? एक हजार सात सौ बाईस किलोमीटर। अरावली पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर है। ठीक है, कौन सा है? गुरु शिखर। ये क्वेश्चन रिट में भी पूछा गया है और सीईटी में भी पूछा गया है कि राजस्थान की सर्वोच्च शिखर कौन सी है या फिर उसकी ऊंचाई कितनी है। तो आपको ध्यान होना चाहिए गुरु शिखर है, सिरोही जिले में है और एक हजार सात सौ बाईस मीटर ऊंची है। दूसरी है शेर, ये कहाँ स्थित है? सिरोही में, पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर, आबू पर्वत पर ये स्थित है। नेक्स्ट है देलवाड़ा, ये भी सिरोही आबू पर्वत पर स्थित है। इसकी ऊंचाई कितनी है? एक हजार चार सौ बयालीस मीटर। नेक्स्ट है जरगा, ये कहाँ स्थित है? उदयपुर में। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो एक हजार चार सौ इकतीस मीटर। और ये कौन से पर्वत पर या पठार पर स्थित है? तो बोराट का जो पठार है उसके ऊपर ये स्थित है जरगा पर्वत, और इसकी ऊंचाई कितनी है? एक हजार चार सौ इकतीस मीटर। नेक्स्ट है अचलगढ़, ये कहाँ स्थित है? सिरोही में। ऊंचाई कितनी है इसकी? तेरह सौ अस्सी मीटर, आबू पर्वत पर ये स्थित है।
नेक्स्ट है आबू पर्वत, ये सिरोही में स्थित है, एक हजार दो सौ पिचानवे मीटर जो है इसकी ऊंचाई है। कुंभलगढ़ राजसमंद में स्थित है, एक हजार दो सौ चौबीस मीटर इसकी ऊंचाई है और भोराट के पर्वत के ऊपर ये स्थित है। नेक्स्ट है धोलिया, ये है राजसमंद में, ग्यारह सौ तिरासी मीटर इसकी ऊंचाई है। नेक्स्ट है रघुनाथगढ़, ये सीकर में स्थित है, एक हजार पचपन मीटर इसकी ऊंचाई है और उत्तरी अरावली की ये सर्वोच्च चोटी है, अर्थात उत्तरी अरावली का जो सबसे ऊंचा भाग है उसको क्या बोलते हैं? रघुनाथगढ़, सीकर में स्थित है, एक हजार पचपन मीटर इसकी ऊंचाई है। नेक्स्ट है ऋषिकेश, ये सिरोही में स्थित है, एक हजार सत्रह मीटर इसकी ऊंचाई है। राजस्थान में त्रिवेणी संगम अगर आपसे पूछे जाएं तो सबसे पहले है बेणेश्वर, ये कहाँ स्थित है? डूंगरपुर में। और यहाँ कौन सा मेला लगता है? बेणेश्वर मेला। संगम कौन सी कौन सी नदियों का है? तो माही, सोम और जाखम नदियों का। ये तीन नदियां मिलकर संगम बनाती हैं और उसका नाम क्या है? बेणेश्वर, डूंगरपुर में स्थित है। माही, सोम, जाखम। पिंगोद और मांडलगढ़ के मध्य भीलवाड़ा में, तो ये है बनास, बेड़च और मेनाल। ठीक है, कौन कौन सी नदियां मिलती हैं? बनास, बेड़च और मेनाल, ये तीनों नदियां मिलकर जो संगम बनाती हैं वो कहाँ बनता है? बिंगोद और मांडलगढ़ के मध्य। नेक्स्ट है राजमहल और बीसलपुर, कहाँ स्थित है? टोंक में। इसमें कौन कौन सी नदियां मिलती हैं? तो बनास, खारी और डाई नदी। बनास, खारी और डाई नदी मिलती हैं राजमहल, बीसलपुर, टोंक में। नेक्स्ट है रामेश्वर, ये कहाँ स्थित है? सवाई माधोपुर में। और इसमें नदियां अगर पूछी जाए तो चंबल, बनास और सीप नदी। कौन कौन सी है? चंबल, बनास, सीप। तो आप इनको अच्छे से याद रखें। बेणेश्वर काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। बेणेश्वर, डूंगरपुर, माही, सोम, जाखम। ठीक है, बिंगोद मांडलगढ़ के मध्य, बनास, बेड़च, मेनाल। राजमहल बीसलपुर ये टोंक में स्थित है। बनास, खारी, डाई ये तीनों नदियां मिलकर ये संगम बनाती हैं। रामेश्वर जो संगम है सवाई माधोपुर में, ये बनाती हैं चंबल, बनास और सीप नदी। राजस्थान के प्रमुख या मुख्य जलप्रपात कौन कौन से हैं अब? तो सबसे पहले है चोलिया जलप्रपात, ये चंबल नदी पर है और भैंसरोडगढ़ कोटा में स्थित है। नेक्स्ट है भीमताल जलप्रपात, ये मांगली नदी में है, भीमताल बूंदी में। आपको क्षेत्र भी याद होना चाहिए कौन से क्षेत्र में है, ठीक है, और किस पर है वो भी आपको याद होना चाहिए। मेनाल जलप्रपात ये मेनाल नदी में है, बेगू चित्तौड़गढ़ में, ठीक है, कहाँ स्थित है? बेगू चित्तौड़गढ़ में।
दिर जलप्रपात ये कांकुड़ी नदी पर है या कांकड़ी नदी भी इसको बोला जाता है। और ये कहाँ स्थित है? टॉडगढ़ रावली में। कहाँ स्थित है? टॉडगढ़ रावली में दिर जलप्रपात। नेक्स्ट है भीलबेरी जलप्रपात। कौन सा है? भीलबेरी जलप्रपात। और कौन सी नदी है? तो भीलबेरी झरना। ये नदी नहीं नहीं झरना है, भीलबेरी झरना। ठीक है, जलप्रपात और नदी एक ही नाम से है। और ये कहाँ स्थित है? पाली अभ्यारण्य में। कहाँ स्थित है? पाली अभ्यारण्य में। झीलों की जिलेवार स्थिति क्या है, कौन से जिले में कौन कौन सी झीलें हैं, ये आपको अच्छे से याद होनी चाहिए। आप इनको बार बार पढ़ें, आपको ये याद हो जाएंगी। अजमेर में कौन कौन सी झीलें हैं? आना सागर, फाय सागर और पुष्कर। cet में आपसे इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी cet 2024 जो होने वाला है इसमें भी आपसे इससे संबंधित काफी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आप इन सबको अच्छे से याद रखें। अलवर, अलवर में कौन कौन सी झील या तालाब हैं? तो जयसागर, मानसरोवर, विजय सागर और पांडुपोल। करौली में पांचना, कालीसील, नागतलाई, मामचारी, नीदर जो शाही कुंड है ये कहाँ स्थित है? करौली में। उदयपुर में क्या क्या स्थित है? तो फतेह सागर झील है, पिछोला झील है, जयसमंद, उदय सागर और स्वरूप सागर। ठीक है, ये सारे कहाँ स्थित हैं? उदयपुर में। कोटा में अगर पूछा जाए तो जवाहर सागर। चित्तौड़गढ़ में कौन सी झीलें और तालाब हैं? तो राणा प्रताप सागर और भूपाल सागर झील जो है चित्तौड़गढ़ में स्थित है। चूरू में पूछ लिया जाए तो ताल छापर झील। ठीक है, चूरू में एकमात्र झील है ताल छापर झील। जयपुर में पूछा जाए तो सांभर झील, छापरवाड़ा, जमुआ रामगढ़ और जलमहल। ठीक है, सांभर, छापरवाड़ा, जमुआ रामगढ़ और जलमहल। जालोर पूछा जाए तो बांकली बांध और बीठल बांध। ठीक है, कौन कौन से? बांकली और बीठल बांध। जो ब से स्टार्ट हो रहे हैं वो दोनों कहाँ है? जालोर में। जैसलमेर में पूछा जाए तो गढ़सीसर, अमर सागर और धोरसी सागर। ठीक है, गढ़सीसर, अमर सागर, धोरसी सागर, ये तीनों कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। जोधपुर, नेक्स्ट कौन सा है? जोधपुर। बालसमंद, कायलाना और तखत सागर। ठीक है, बालसमंद, कायलाना, तखत सागर कहाँ स्थित है? जोधपुर में। झालावाड़, झालावाड़ में स्थित है भीमसागर और मानसरोवर। झुंझुनू में अजीत सागर बांध और पन्नासा। ठीक है, अजीत सागर बांध और पन्नासा। टोंक में पूछा जाए तो बीसलपुर, टोरडी सागर, बीसलपुर और टोरडी सागर। डूंगरपुर पूछा जाए तो गैब सागर और सोमकमला अबा, सोमकमला अबा ये कहाँ स्थित है? डूंगरपुर में। दौसा में कालख सागर जो है दौसा में स्थित है। कालख सागर कहाँ स्थित है? दौसा में। धौलपुर कहाँ, धौलपुर में कौन सी झीलें हैं? तो रामसागर और तालाब शाही। नागौर में पूछ लिया जाए तो डीडवाना और भांकरी मोलास, ठीक है, डीडवाना और भांकरी मोलास ये कहाँ स्थित है? नागौर में। बाड़मेर में पचपदरा है, ये आपको याद होगी पहले से, याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट है पाली, पाली में है सरदार समद। बारह, बारह में है गोपालपुरा, उमेद सागर, इकलेरा सागर, ठीक है, गोपालपुरा, उमेद सागर, इकलेरा सागर। बांसवाड़ा, माही बजाज सागर बांध और अनास। बीकानेर पूछा जाए लूनकरणसर, अनूप सागर और गजनेर, ठीक है, लूनकरणसर, अनूप सागर और गजनेर ये कहाँ स्थित है? बीकानेर। बूंदी पूछा जाए तो नवलखा सागर, जैत सागर और सुरसागर। भरतपुर अगर पूछा जाए तो मोती झील, भीलवाड़ा, मांडलताल, खारी बांध और जैतपुरा बांध। भीलवाड़ा में क्या क्या स्थित है? मांडलपुरा, सॉरी मांडलताल, खारी बांध और जैतपुरा बांध। राजसमंद पूछा जाए तो इजी है, राजसमंद झील है। सवाई माधोपुर पूछा जाए तो पांचना बांध और मोरेल बांध। कौन कौन सा? पांचना बांध और मोरेल बांध। सिरोही पूछा जाए तो नक्की झील। सीकर रायपुरा बांध, ठीक है, सीकर में रायपुरा बांध। अब तीन और बचते हैं। श्री गंगानगर पूछा जाए तो शिवपुर हेड बांध, ठीक है, कौन सा, कौन सी झील है? शिवपुर हेड झील। हनुमानगढ़ में तलवाड़ा झील और प्रतापगढ़ में जाखम बांध, ठीक है, जाखम बांध काफी बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है। ये कहाँ स्थित है जाखम बांध? प्रतापगढ़ में। राजस्थान में जो प्रचलित उपनाम है, किस किस को क्या क्या उपनाम दिया गया है, इससे संबंधित क्वेश्चन आपसे हर बार पूछे जाते हैं, तो इनको आप और भी अच्छे से याद रखें। राजस्थान की मोनालिसा किसको कहा जाता है? तो जो बनी ठनी पेंटिंग है उसको कहा जाता है राजस्थान की मोनालिसा। आधुनिक भारत के भागीरथ कौन है? तो महाराजा गंगा सिंह। आधुनिक भारत के भागीरथ कौन है? महाराजा गंगा सिंह। राजपूताना का अबुल फजल किसको कहा जाता है? तो मोहनोत नैन्सी को। मोहनोत नैन्सी को क्या कहा जाता है? राजस्थान का अबुल फजल। गुलाबी नगरी किसको कहते हैं? जैसलमेर। और सूर्य नगरी किसको कहते हैं? जी आप कमेंट करके बताएं।
भारत का पेरिस जयपुर को। बावड़ियों का शहर किसको कहते हैं? बूंदी को। स्वर्ण नगरी जैसलमेर। राज, राजस्थान की कामधेनु चंबल नदी। ठीक है, राजस्थान की कामधेनु किसको कहते हैं? चंबल नदी को। वागड़ की गंगा किसको कहते हैं? माही नदी को। वागड़ की गंगा किसको कहते हैं? माही नदी को। और माही नदी को वागड़ की गंगा क्यों कहते हैं? आप कमेंट करके बताएं। देखें आपको राजस्थान का जीके है वो कितना आता है। कांठल की गंगा किसको कहते हैं? माही नदी को। सिटी ऑफ वेल्स अर्थात घंटी, घंटियों का शहर किसको कहते हैं? झालरा पाटन को। घोड़े वाले बाबा किसको कहते हैं? कर्नल जेम्स टॉड को। तीर्थराज किसको? पुष्कर को। सौ द्वीपों का शहर बांसवाड़ा। पूर्व का वेनिस उदयपुर। राजस्थान की थर्मोपल्ली हल्दी घाटी युद्ध को। ठीक है, राजस्थान की थर्मोपल्ली किसको कहते हैं? हल्दी घाटी युद्ध को। और ऐसा बोला जाता है कि राजस्थान में पग पग पर थर्मोपल्लियां हैं। ठीक है, थर्मोपल्ली एक बहुत बड़ा युद्ध हुआ था और बहुत भयंकर युद्ध हुआ था, उसी की संज्ञा दी गई है हल्दी घाटी युद्ध को। और उसके बाद जो कुछ इतिहासकार हैं उन्होंने कहा है कि राजस्थान में पग पग पर थर्मोपल्ली है। राजस्थान का खेल नृत्य तो नेजा नृत्य। लोकनाट्यों का मरु नाट्य कौन सा है? तो राई नृत्य। अकबर का दौलत खाना किसको कहते हैं? मैगजीन दुर्ग को। ठीक है, किसको कहते हैं? मैगजीन दुर्ग को। मेवाड़ के भीष्म पितामह किसको कहते हैं? कुंवर चूड़ा को। वन की आशा कौन सी नदी को कहा जाता है? तो बनास नदी को। झीलों की नगरी किसको कहते हैं? उदयपुर को। वागड़ का गांधी किसको कहते हैं? भोगीलाल पांड्या को। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। वागड़ का गांधी किसको कहते हैं? भोगीलाल पांड्या को। गांधी के पांचवें पुत्र किसको कहते हैं? जमनालाल बजाज को। राजस्थान का मानचेस्टर भीलवाड़ा को। वस्त्र नगरी भी कहते हैं। तो ये आपको ध्यान होना चाहिए। मारवाड़ का अमृत सरोवर जवाई बांध को। भारतीय जो बाघों का घर है वो किसको कहते हैं? रणथंभौर को। और यहाँ पर और विशेष क्या है? तो वो है त्रिनेत्र गणेश मंदिर। ये क्वेश्चन सीईटी में आया हुआ है कि राजस्थान में त्रिनेत्र गणेश मंदिर कहाँ स्थित है। रेगिस्तान का कल्पवृक्ष खेजड़ी। भारतीय मोरिनो चोकला को। किसको? चोकला को। किलों का सिरमौर चित्तौड़गढ़, ठीक है, चित्तौड़गढ़ को क्या कहते हैं? किलों का सिरमौर। और वो कहावत आपने सुनी ही होगी कि गढ़ तो सिर्फ चित्तौड़, बाकी सब गढ़ैया। ठीक है, गढ़ कौन सा है? सिर्फ एक चित्तौड़ है, बाकी तो गढ़ैया है, इसके सामने कुछ भी नहीं है। मेवाड़ की आंख किसको कहते हैं? कुंभलगढ़ को। ठीक है, कुंभलगढ़ फोर्ट का जो कटारगढ़ क्षेत्र है, का जो कटारगढ़ जो एरिया है या हिस्सा है कुंभलगढ़ का, उसको कहते हैं मेवाड़ की आंख। आदिवासियों का कुंभ बेणेश्वर मेला। राजस्थान का Andaman Jaisalmer. Sun city of Rajasthan Jodhpur. Rajasthan का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? मजहरुल सरूर। ठीक है, कौन सा था? मजहरुल सरूर, ये राजस्थान का प्रथम समाचार पत्र था। महिलाओं के लिए स्थापित संस्थाएं कौन कौन सी हैं? तो राष्ट्रीय महिला समिति जोधपुर में स्थापित किसने की थी? इंदुमती गोयनका ने 1930 में। महिला आश्रम भीलवाड़ा में नारायणी देवी ने यह स्थापित किया था 1944 ईस्वी में। राजस्थान महिला परिषद उदयपुर में शांता त्रिवेदी उन्नीस सौ सैंतालीस में। महिला शिक्षा सदन अजमेर में हरिभाऊ उपाध्याय उन्नीस सौ अट्ठावन में। राजस्थान के प्रमुख मेले और त्योहार, पहला है ऊंट उत्सव, ये कहाँ मनाया जाता है? बीकानेर में। पतंग उत्सव जयपुर में। करौली बर्ड फेयर ये करौली में। आपसे ये क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे? ऊंट उत्सव इनमें से कौन से जिले में मनाया जाता है, या फिर पूछ लिया जाए कि बीकानेर का जो प्रमुख महोत्सव है वो कौन सा है। शेखावाटी हस्तशिल्प मेला झुंझुनू, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखें। क्राफ्ट बाजार Udaipur, vintage car rally Jaipur, photo festival Jaipur, world music festival ये भी उदयपुर में, और लेक फेस्टिवल ये भी उदयपुर में, सिटी ऑफ लेक। नागौर उत्सव ये नागौर में, जैसा नाम से पता चल रहा है। जालोर उत्सव जालोर में। माही उत्सव बांसवाड़ा। बेणेश्वर मेला कहाँ लगता है? डूंगरपुर में। मरु उत्सव कहाँ मनाया जाएगा? जैसलमेर में। नेवल बैंड कंसर्ट ये जयपुर में। कुंभलगढ़ फेस्टिवल राजसमंद में। ब्रज होली फेस्टिवल एवं बर्ड फेयर भरतपुर में। धुलंडी उत्सव जयपुर में। ये धुलंडी उत्सव आप भरतपुर मत कर देना, ये भरतपुर में नहीं है, जयपुर में है। राजस्थान दिवस जयपुर। जौहर मेला जौहर स्मृति संस्थान चित्तौड़गढ़ में।
गणगौर मेला जयपुर में, मेवाड़ समारोह उदयपुर, चारभुजा जी का जो मेला है वो और खांगड़ी ये सुमेरपुर में, महावीर जी मेला करौली में, श्री रथ यात्रा एवं पशु मेला जो नगर में लगता है भरतपुर में, नंदबई भरतपुर में सांस्कृतिक कार्यक्रम ये भरतपुर में, ग्रीष्म समारोह कहाँ मनाया जाता है? माउंट आबू में, पृथ्वीराज जयंती जो समारोह है वो कहाँ आयोजित किया जाता है? अजमेर में, प्रताप जयंती मेला राजसमंद में, राष्ट्रीय पत्रकार सम्मेलन कहाँ किया जाता है? जयपुर में, जगन्नाथ जी मेला अलवर में, तीज उत्सव जयपुर, महाराजा दाहरसेन जयंती अजमेर, कामा उत्सव भरतपुर, कजली तीज बूंदी, डोल मेला ये बारां में, आभानेरी उत्सव दौसा में, खलकानी माता जयपुर में, कोटा दशक मेला कोटा में और मारवाड़ महोत्सव जोधपुर में, पुष्कर मेला अजमेर में, कोलायत मेला बीकानेर, चंद्रभागा मेला झालावाड़ में, बूंदी उत्सव बूंदी, मत्स्य उत्सव अलवर में, music in the park Jaipur में, भक्ति फेस्टिवल पुष्कर, मानगढ़ धाम मेला बांसवाड़ा। ये काफ़ी बार पूछा गया है मानगढ़ धाम मेला, तो आप इसको याद रखें। रणकपुर महोत्सव पाली में और सर्द महोत्सव सॉरी सर्द समारोह माउंट आबू में। वन वन्यजीव अभ्यारण्य या राष्ट्रीय उद्यान। राजस्थान वन विभाग के रिपोर्ट वर्ष 2022-23 के अनुसार राजस्थान में कुल वन क्षेत्र कितने हैं? तो बत्तीस हजार आठ सौ अड़सठ पॉइंट उनहत्तर वर्ग किलोमीटर। राजस्थान में आरक्षित वन पूछ लिए जाएं तो बारह हजार दो सौ बावन पॉइंट अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर, जो कि राज्य का सैंतीस प्रतिशत है। राजस्थान में संरक्षित वन तो ये है अठारह हजार चार सौ उनहत्तर पॉइंट सतानवे वर्ग किलोमीटर, जो कि छप्पन पॉइंट पचपन प्रतिशत है। सॉरी, ये राज्य का नहीं, ये कुल जो वन है उसका परसेंट है। राजस्थान में अवर्गीकृत वन दो हजार अट्ठानवे पॉइंट जीरो पाँच वर्ग किलोमीटर और ये कुल वन का कितना है? छः पॉइंट चार जीरो प्रतिशत। भारत वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत में कुल वन क्षेत्र कितना है? बत्तीस हजार आठ सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर और राजस्थान में आरक्षित वन बारह हजार एक सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर, संरक्षित वन अठारह हजार पाँच सौ तैंतालीस वर्ग किलोमीटर, राजस्थान में अवर्गीकृत वन दो हजार एक सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर।
राजस्थान के शीर्ष पांच वनावरण वाले जिले, अर्थात जिन जिलों में सबसे ज्यादा वन है, तो उदयपुर, अलवर, प्रतापगढ़, बारां और चित्तौड़गढ़। इनका जो क्रम है वो क्रम आपको याद होना चाहिए। आपसे क्रम पूछ लिया जाएगा कि क्रम के अनुसार बताइए राजस्थान के वनावरण वाले शीर्ष पांच जिले। ठीक है, तो सबसे पहले उदयपुर है, फिर अलवर, फिर प्रतापगढ़, फिर बारां और फिर चित्तौड़गढ़। तो इनका क्रम आवश्यक है, क्रम आप याद रखें। राज्य के न्यूनतम पांच वनावरण वाले जिले चूरू, हनुमानगढ़, जोधपुर, गंगानगर और दौसा, इनका भी आपको क्रम याद रखना है। राज्य के शीर्ष पांच वनावरण वाले प्रतिशत वाले जिले उदयपुर, प्रतापगढ़, सिरोही, करौली और बारां। तो इन दोनों में डिफरेंस है, आप इनको अच्छे से याद रखें। राज्य के न्यूनतम पांच वनावरण प्रतिशत वाले जिले, तो प्रतिशत के अकॉर्डिंग पूछा जाए तो जोधपुर, चूरू, जैसलमेर, बीकानेर, हनुमानगढ़ या नागौर। राज्य के जंतुआलय तो जयपुर, उदयपुर, बीकानेर, जोधपुर और कोटा में। राजस्थान के मृगवन, पुष्कर मृगवन ये कहाँ स्थित है? पंचकुंड अजमेर में। चित्तौड़गढ़ दुर्ग मृगवन ये स्थित है चित्तौड़गढ़ में। संजय उद्यान शाहपुरा जयपुर में। अशोक विहार मृगवन ये जयपुर नगर में। माचिया सफारी पार्क ये कहाँ स्थित है? जोधपुर में। अमृता देवी मृगवन कहाँ स्थित है? खेजड़ली जोधपुर में। सज्जनगढ़ मृगवन ये उदयपुर में स्थित है। राजस्थान के जिलों के निर्धारित वन्यजीव शुभंकर, ये हमने हमारी पिछली क्लास में भी पढ़ा था। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो आप देखिए, आपको फोटो के साथ जितने भी वन्यजीव हैं याद हो जाएंगे। अलवर का क्या है शुभंकर? सांभर। अजमेर का खड़मोर, भरतपुर का सारस या व्रेन, बाड़मेर का मरुलोमड़ी, भीलवाड़ा का मोर, बांसवाड़ा जलपीपी, बूंदी सुरखाब, बारां का मगर, चूरू का काला हिरण, दौसा का जो वन्यजीव शुभंकर है खरगोश, धौलपुर का है पंछीरा, इंडियन स्क्रीमर भी जिसको बोलते हैं। तो ऑप्शन में अगर आपको इंडियन स्क्रीमर मिल जाए तो आपको घबराना नहीं है, इंडियन स्क्रीमर पंछीरा को ही बोलते हैं। जालोर का भालू, जैसलमेर का गोडावण, डूंगरपुर का जंगली धूक, जयपुर का चीतल जो कि मृग का ही एक प्रकार होता है, जोधपुर का कुरजा, चित्तौड़गढ़ का चौसिंगा, झुंझुनू का काला तीतर, हनुमानगढ़ का छोटा किलकिल, करौली का घड़ियाल, झालावाड़ का गागरोनी तोता और उदयपुर का उदबिलाव।
सॉरी कोटा का उदबिलाव। नागौर का शुभंकर है राजहंस, प्रतापगढ़ का उड़न गिलहरी, पाली का शुभंकर तेंदुआ, राजसमंद का शुभंकर भेड़िया, सवाई माधोपुर का बाघ, सीकर का शाहीन, श्रीगंगानगर का चिंकारा, टोंक का हंस, उदयपुर का बिज्जू, सिरोही का जंगली मुर्गी और लास्ट है बीकानेर का भटतीतर। अब हम देख लेते हैं राजस्थान के संरक्षित क्षेत्र। राष्ट्रीय उद्यान के बारे में हम सबसे पहले बात कर लेते हैं। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? सवाई माधोपुर में। केवलादेव या घना राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर में। मुकुंदरा हिल्स जिसको दर्रा भी बोलते हैं कोटा चित्तौड़गढ़ में। डेजर्ट या मरु राष्ट्रीय उद्यान ये जैसलमेर और बाड़मेर दो जिलों में स्थित है। ये भी कोटा और चित्तौड़गढ़ दो जिलों में स्थित है। सरिस्का कहाँ स्थित है? सरिस्का अलवर में। ENVIS के अनुसार राजस्थान में पांच राष्ट्रीय उद्यान हैं, जबकि राजस्थान के पर्यावरण विभाग के अनुसार सिर्फ तीन राष्ट्रीय उद्यान हैं। कौन कौन से? रणथंभौर, केवलादेव और मुकुंदरा हिल्स। अब हम बात करते हैं वन्यजीव अभ्यारण्य। बंद बारेठा जिसको डैम्प बरेठा भी बोलते हैं भरतपुर में, सरिस्का अलवर में, राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर और बाड़मेर में, रामगढ़ विषधारी बूंदी में, केसरबाग धौलपुर में, रामसागर धौलपुर में, वन विहार धौलपुर में। ये तीनों ही कहाँ स्थित हैं? धौलपुर में। और कैला देवी करौली और सवाई माधोपुर। सीता माता वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़ उदयपुर में। भैंसरोडगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य चित्तौड़गढ़ में। शेरगढ़ बारां में, दर्रा कोटा में झालावाड़ में, जवाहर सागर वन्यजीव अभ्यारण्य कोटा बूंदी और चित्तौड़गढ़ में। राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल वन्यजीव अभ्यारण्य कोटा, सवाई माधोपुर, बूंदी, करौली और धौलपुर। बस्सी चित्तौड़गढ़, तालछापर चूरू में, नाहरगढ़ जयपुर में, जमवा रामगढ़ भी जयपुर में, सज्जनगढ़ उदयपुर में और फुलवारी की नाल वन्यजीव अभ्यारण्य उदयपुर में। टाडगढ़ रावली यह है राजसमंद, पाली और अजमेर में। जयसमंद उदयपुर में, कुंभलगढ़ उदयपुर, पाली और राजसमंद में। माउंट आबू वन्यजीव अभ्यारण्य सिरोही में, सवाई मानसिंह सवाई माधोपुर में है, सरिस्का अलवर में, सवाई माधोपुर ये सवाई माधोपुर में ही है और गजनेर बीकानेर में। राजस्थान के प्रमुख conservation reserve, Bisalpur conservation reserve कौन से जिले में स्थित है? टोंक में। क्षेत्रफल कितना है इसका? 48.31 किलोमीटर। स्थापना कब हुई थी? 2008 में।
जोड़बीड़ गढ़वाल कंजर्वेशन रिजर्व ये बीकानेर में स्थित है, क्षेत्रफल है इसका छप्पन पॉइंट सैंतालीस वर्ग किलोमीटर, 2008 में इसकी स्थापना हुई थी। सुंधा माता कंजर्वेशन रिजर्व ये जालोर और सिरोही में स्थित है, एक सौ सत्रह पॉइंट उनचास वर्ग किलोमीटर में स्थित है और 2008 में इसकी स्थापना हुई थी। गुड़ा बिश्नोईयान कंजर्वेशन रिजर्व ये जोधपुर में स्थित है, दो पॉइंट इकतीस वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और 2011 में इसकी स्थापना हुई थी। शाकंभरी कंजर्वेशन रिजर्व ये सीकर और झुंझुनू में स्थित है, कितना वर्ग किलोमीटर है? 131 वर्ग किलोमीटर और स्थापना हुई थी 2012 में। गोगेलाव कंजर्वेशन रिजर्व ये नागौर में स्थित है, तीन पॉइंट पाँच आठ वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और 2012 में इसकी स्थापना हुई थी। बीड़ झुंझुनू कंजर्वेशन रिजर्व ये झुंझुनू में स्थित है, दस पॉइंट चार सात वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है और 2012 में इसकी स्थापना हुई थी। रोटू कंजर्वेशन रिजर्व ये नागौर में स्थित है, जीरो पॉइंट सात आठ सॉरी जीरो पॉइंट सात तीन वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और 2012 में इसकी स्थापना हुई थी। उम्मेदगंज पक्षी विहार कंजर्वेशन रिजर्व ये कोटा में स्थित है, दो पॉइंट सात दो किलोमीटर इसका वर्ग क्षेत्रफल है और स्थापना हुई थी 2012 में। जवाई बांध लेपर्ड कंजर्वेशन रिजर्व ये पाली में स्थित है, इसका क्षेत्रफल है उन्नीस पॉइंट सात नौ वर्ग किलोमीटर और 2013 में इसकी स्थापना हुई थी। बांसियाल खेतड़ी कंजर्वेशन रिजर्व ये झुंझुनू में स्थित है, सत्तर पॉइंट अठारह वर्ग किलोमीटर में इसका क्षेत्रफल फैला हुआ है और 2017 में इसकी स्थापना हुई थी। बांसियाल खेतड़ी बागोर कंजर्वेशन रिजर्व ये झुंझुनू में है, उनचालीस पॉइंट छियासठ वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और 2018 में इसकी स्थापना की गई थी। जवाई बांध लेपर्ड कंजर्वेशन सेकंड ये भी कहाँ स्थित है? पाली में। कितना क्षेत्रफल है? इकसठ पॉइंट अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर और स्थापना हुई थी 2018 में। और जो फर्स्ट है उसकी स्थापना हुई थी 2013 में। मनसा माता कंजर्वेशन रिजर्व ये झुंझुनू में है, एक सौ दो पॉइंट इकतीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, 2019 में इसकी स्थापना हुई थी। बछदारा मगरमच्छ ये उदयपुर में स्थित है, तीन पॉइंट चार दो एक नौ किलो वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और 2022 में इसकी स्थापना हुई थी। तो जो कुल क्षेत्रफल है वो कितना है? छह सौ सत्तर पॉइंट चार तीन वर्ग किलोमीटर। टाइगर रिजर्व राजस्थान में रणथंभौर टाइगर रिजर्व ये सवाई माधोपुर, करौली, बूंदी और टोंक में स्थित है, ठीक है। और इसका जो वर्ग किलोमीटर है वो यहाँ पर मिस हो गया, मैं आपको कमेंट में बता दूंगा एग्जैक्ट कितना है। सरिस्का टाइगर रिजर्व अलवर और जयपुर में है, इसका क्षेत्रफल है एक हज़ार दो सौ तेरह पॉइंट तीन चार वर्ग kilometre. Mukundra hills tiger reserve ये कोटा, बूंदी, झालावाड़ और चित्तौड़गढ़ में स्थित है, और क्षेत्रफल जो है इसका वो सात सौ उनसठ पॉइंट निन्यानवे वर्ग किलोमीटर है। रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व ये बूंदी में स्थित है, तीन हज़ार तीन पॉइंट सात छः वर्ग किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं ऊर्जा के बारे में। राजस्थान परमाणु परियोजना की शुरुआत 1973 में। भारत का प्रथम प्राकृतिक यूरेनियम भारी जल व प्रशीतन परिचालित परमाणु केंद्र ये कहाँ स्थित है? रावतभाटा चित्तौड़गढ़ में। राजस्थान में दूसरा परमाणु विद्युत गृह प्रस्तावित ये माही बांसवाड़ा में है। भारत में पहला सोलर पावर प्लांट फलोदी जोधपुर में। राजस्थान का या राज्य का पहला सेम वो ही बड़ला फलोदी जोधपुर। भारत में पहला सौर ऊर्जा फ्रिज बालेश्वर जोधपुर में स्थित है। राज्य में ऊर्जा की अधिष्ठापित क्षमता 30 नवंबर 2022 तक कितनी थी? तेईस हजार चार सौ सतासी पॉइंट छियालीस मेगावाट। राज्य में स्थापित सौर ऊर्जा संयंत्र की क्षमता मार्च 2024 तक उन्नीस हजार चार सौ उनसठ मेगावाट। राज्य में स्थापित पवन ऊर्जा संयंत्र की क्षमता मार्च 2024 तक 5209। राज्य में स्थापित बायोमास ऊर्जा संयंत्र की क्षमता मार्च 2024 तक एक सौ अट्ठाईस पॉइंट चार पाँच मेगावाट। तो ये जो फैक्ट हैं, ये फैक्ट आप याद रखें, आपसे फैक्ट डायरेक्ट पूछ लिए जाएंगे। अक्षय ऊर्जा गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों हेतु नोडल एजेंसी, जिसका नाम क्या है? राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम लिमिटेड। आपसे पूछ लिया जाए गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों हेतु नोडल एजेंसी का नाम क्या है, तो आपको पता होना चाहिए। ऊर्जा संरक्षण हेतु nodal agency bureau of energy efficiency. सौर ऊर्जा उत्पादन 6 से 7 किलोवाट वर्ग मीटर में प्रतिदिन सौर विकिरण। जिस दिन सूर्य की सूर्य की किरणें गिरती हैं उस दिन जो ऊर्जा का उत्पादन होता है वो 6 से 7 किलोवाट का होता है प्रति वर्ग किलोमीटर सॉरी वर्ग मीटर में। अधिकतम सौर दिवस कितने हैं? 325। इंपॉर्टेंट है, याद रखें। बंजर भूमि की उपलब्धता, जो बंजर भूमि होती है, जो खाली भूमि होती है, उसका उपयोग इसके लिए किया जा सकता है, तो बंजर भूमि का भी ये एक अच्छा उपयोग है। 142 गीगावाट इसकी क्षमता है, स्थापित किया था उन्नीस हज़ार चार सौ उनसठ मेगावाट के लिए। रूफटॉप संयंत्रों के अतिरिक्त जो घरों की छत के ऊपर जो लगाए जाते हैं उनके अलावा है ये। सोलर पार्क कहाँ कहाँ स्थित है? तो बड़ला जोधपुर में, जिसकी क्षमता है 2245 मेगावाट चार चरणों में। फलोदी पोकरण में है दूसरा साढ़े सात मेगावाट। फतेहगढ़ फेज 1500 मेगावाट, अडानी कंपनी इसका दोहन करती है। नोखा जैसलमेर में 925 मेगावाट, दोहन कौन करता है? RSDCL।
लास्ट है पुगल 1450 मेगावाट और इसका भी दोहन करता है आरएसडीसीएल। पवन ऊर्जा क्षमता कितनी है? दो सौ चौरासी गीगावाट, डेढ़ सौ मीटर की ऊंचाई के ऊपर। ये ऊंचाई आपसे पूछी जा सकती है। स्थापित अर्थात कुल पूछी जाए तो 5209 मेगावाट। राजस्थान पवन एवं हाइब्रिड ऊर्जा नीति 2019 कब लागू की गई थी ये पूछा जाए तो 18 दिसंबर 2019 को। अब पवन ऊर्जा के प्लांट कहाँ कहाँ पर हैं? तो अमर सागर जैसलमेर में, ये फर्स्ट है, पहला है, आप इसको अच्छे से याद रखें। देवगढ़ प्रतापगढ़ में स्थित है। फलोदी पवन ऊर्जा प्लांट जोधपुर में, सोडा बांधन जैसलमेर में, आकल जैसलमेर में और बड़ा गांव जैसलमेर में। और ये पहला निजी है, ठीक है, ये पहला प्राइवेट प्लांट है, आप इसको याद रखें। नेक्स्ट है बायोमास। प्रमुख स्रोत क्या है बायोमास के? सरसों की तूड़ी और विलायती बबूल। स्थापित 128.45 मेगावाट, 14 बायोमास संयंत्र इसमें कार्य करते हैं। कौन सी नीति के तहत? तो 29 सितंबर 2023 में जा, जारी की गई थी ये नीति और नीति का नाम है बायोमास वेस्ट टू एनर्जी नीति 2023। ऊर्जा संरक्षण कार्यक्रम अगर आपसे पूछे जाएं तो राज्य सरकार ने मई 2023 में राजस्थान ऊर्जा संरक्षण भवन संहिता आरईसीबीसी एवं आरईसीबीसी नियम अधिसूचित किए थे, ठीक है। तो ये जो ऊर्जा नीति है, इस नीति के तहत जो नियम अधिसूचित किए गए हैं उसके तहत ऊर्जा संरक्षण किया जाता है। ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो 14 दिसंबर को मनाया जाता है। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत हुई थी 2009 में। तापीय विद्युत परियोजना, राजस्थान का पहला कोयला विद्युत गृह कोटा तापीय विद्युत परियोजना, राज्य का पहला सुपर थर्मल विद्युत गृह सूरतगढ़ ताप बिजली परियोजना, छबड़ा तापीय विद्युत परियोजना ये छबड़ा जिला बारां में स्थित है। काली सिंध तापीय परियोजना झालावाड़ में स्थित है। सतपुड़ा विद्युत परियोजना राजस्थान, मध्य प्रदेश और गुजरात की सम्मिलित विद्युत गृह परियोजना है ये। बरसिंगसर ताप विद्युत गृह ये बरसिंगसर बीकानेर में स्थित है। कर्पूड़ी व जालीपा तापीय परियोजना जीएसडब्ल्यू बाड़मेर शक्ति गृह जिसको बोलते हैं ये बाड़मेर में है। बिथनोक तापीय विद्युत परियोजना बीकानेर, कवई तापीय विद्युत परियोजना बारां में। और प्रस्तावित कौन कौन सी हैं? तो जाखम लघु जल विद्युत परियोजना ये है और राहूघाट जल विद्युत परियोजना दो और तीसरी है अनास जल विद्युत परियोजना।
अब है राज्य की वृहद सिंचाई परियोजनाएं। राज्य की सिंचाई परियोजनाएं कौन कौन सी हैं, इससे संबंधित आपसे एक से दो क्वेश्चन हर बार पूछ लिए जाते हैं। ब्यास सिंचाई परियोजना है, कौन सी नदी पर है? रावी ब्यास पर। भाखड़ा नगर है, हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर इसके लाभान्वित जिले हैं, अर्थात इन जिलों में इस परियोजना का लाभ मिलता है। और कौन सी नदी पर है? सतलज नदी पर। बीसलपुर है, इसका लाभान्वित जिला टोंक है और कौन सी नदी पर है? बनास नदी पर। चंबल सिंचाई लाभान्वित जिले कौन से हैं? कोटा, सवाई माधोपुर, बूंदी और बारां। कौन सी नदी पर है? चंबल पर। अब आप कंफ्यूज हो गए होंगे कि क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाएगा, तो आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि गंग नहर जो सिंचाई परियोजना है इसके तहत लाभान्वित जिले कौन कौन से हैं, तो हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर। या फिर पूछ लिया जाए गंग नहर परियोजना किस नदी पर है, तो सतलज नदी पर। इस प्रकार से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक लेरा सागर, ये बारह जिला इसका लाभान्वित जिला है और चंबल नदी पर यह स्थित है। गुड़गांव नहर परियोजना ये भरतपुर में है, यमुना नदी के ऊपर यह परियोजना लागू है। हरिश्चंद्र सागर सिंचाई परियोजना, इसके लाभान्वित जिले हैं झालावाड़ और कोटा, और कौन सी नदी पर है? तो काली सिंध नदी पर। इंदिरा गांधी नहर, इसके लाभान्वित जिले हैं बीकानेर, हनुमानगढ़, चूरू, गंगानगर इकाई एक के, और इकाई दो के हैं बीकानेर, जोधपुर, जैसलमेर। ठीक है, और कौन सी नदी पर है? तो रावी और ब्यास नदी पर। जाखम सिंचाई परियोजना, इसके लाभान्वित जिले हैं प्रतापगढ़ और उदयपुर, नदी है जाखम। माही बजाज सागर लाभान्वित जिले हैं बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, नदी माही। नर्मदा नहर सिंचाई, इसके लाभान्वित जिले हैं बाड़मेर और जालोर, कौन सी नदी पर स्थित है? नर्मदा नदी पर। नोहर सिंचाई परियोजना इंपोर्टेंट है, इसके लाभान्वित जिले हैं हनुमानगढ़ और चूरू, कौन सी नदी पर? रावी और ब्यास नदी पर। पार्वती पिकअप, इसके लाभान्वित जिला है बारां, कौन सी नदी पर है? चंबल पर। सोम कमला अंबा, इसका लाभान्वित जिला डूंगरपुर, कौन सी नदी पर? सोम पर। नेक्स्ट है जवाई, इसका लाभान्वित जिले हैं पाली, सिरोही, जालोर और जोधपुर। लूणी नदी की सहायक नदी जवाई पर यह स्थित है। परिवहन एवं संचार, सड़क परिवहन, इससे आपसे क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे कि राज्य में राष्ट्रीय मार्ग की कुल लंबाई कितनी है, इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। राज्य में सड़क मार्ग की कुल लंबाई तीन लाख एक हजार आठ सौ दस किलोमीटर। राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई दस हजार सात सौ उनासी किलोमीटर। राज्य में राज्य मार्ग की कुल संख्या सत्रह हजार तीन सौ अड़तालीस किलोमीटर। राज्य में सड़कों का घनत्व अट्ठासी पॉइंट अठारह किलोमीटर प्रति सौ वर्ग किलोमीटर। ठीक है, कितना है? अट्ठासी पॉइंट अठारह किलोमीटर प्रति हंड्रेड वर्ग किलोमीटर। अब हम बात कर लेते हैं रेल परिवहन के बारे में। राज्य में प्रथम रेल की शुरुआत आगरा फोर्ट से बांदीकुई के बीच अप्रैल अठारह में। राज्य में रेल मार्गों की कुल लंबाई मार्च 2022 में 6046 किलोमीटर। वायु परिवहन, राजस्थान सिविल एविएशन कॉरपोरेशन का गठन कब किया गया? 20 दिसंबर 2006 को। राज्य में कुल एयरपोर्ट कितने हैं? 32। राज्य में कुल नागरिक एयरपोर्ट जुलाई 2021 में कितने थे? 6। राज्य में कुल सैन्य हवाई अड्डे 6। एशिया का सबसे बड़ा भूमिगत हवाई अड्डा नाल हवाई अड्डा बीकानेर। डाक एवं दूरसंचार सेवाएं, राज्य में कुल डाकघरों की संख्या है ग्यारह हजार उनचास। राज्य में टेलीकॉम उपभोक्ताओं की संख्या है छः हजार सॉरी छः पॉइंट सत्तर करोड़। अब है उद्योग। उद्योग से क्वेश्चन आना आपका फिक्स है। उद्योग से एक से दो क्वेश्चन आपके जरूर आएंगे, इसको आप अच्छे से याद कर लें। डोरिया व मसूरिया साड़ी का उद्योग कहाँ स्थित है या कहाँ फेमस है? कोटा में। खेसला, टुकड़ी, बालोतरा, फालना। बंदेज साड़ियाँ जोधपुर। चुनरियाँ व लहरिया जयपुर। मिट्टी की मूर्तियाँ मोलेला गांव राजसमंद। संगमरमर की मूर्तियाँ जयपुर। लकड़ी के खिलौने उदयपुर, सवाई माधोपुर। फड़ चित्रण शाहपुरा भीलवाड़ा। कठपुतली उदयपुर। अब है राज्य के प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र। अजमेर में कौन कौन से औद्योगिक क्षेत्र हैं? माकपुरा, परबतपुरा, गेगल, सेवर और बेवंजा। अलवर में बहरोड, चोपांकी, नीमराना, गिलोत, खुशखेड़ा, कहरानी, करौली, खैरतल, कुरुक्षेत्र, मत्स्य, पथरेड़ी, राजगढ़, रामपुरा, शाहजहांपुर, सोतानाला, तापूकारा और थानागाजी। बाड़मेर में बालोतरा और मोकालसर। भरतपुर में झरेरा। बीकानेर में बिछवाल, करनी, खारा, नापसर और नोखा। चूरू में बिंदसर, रतनगढ़ और सरदार शहर। दौसा में बापी और कोलाना बांदीकुई। डूंगरपुर में सगवारा। हनुमानगढ़ में संगरिया। जयपुर में अप्रैल पार्क, पगरू, बिस्सी, बिंदियाका, हीरावाला, जैतपुरा, झोटवाड़ा, कालाडेरा, कांत कलवर, कुकस, मालवीय नगर, मांडा, मानपुर, मानसरोवर, रामचंद्रपुर, सीतापुरा और शाहपुरा, ये सारे जयपुर के औद्योगिक क्षेत्र हैं।
झुंझुनू में चिड़ावा और पिलानी, जोधपुर में बोराड़ा, मंडोर और मथानिया, कोटा का रनपुर और इंद्रप्रस्थ, नागौर का परबतसर, पाली का भीनमाल और सुमेरपुर, राजसमंद का धोईड़ा, सवाई माधोपुर का करौली और खेरड़ा, सीकर का अजीतगढ़, फतेहपुर, पलसाना, रामगढ़, रिंगस और श्री माधोपुर, सिरोही का आबू रोड, अंबाजी, सरेनसर और श्योगंज, श्री गंगानगर का अनूपगढ़, घरसाना, रायसिंह नगर, रावल मंडी, सूरतगढ़ और उद्योग विहार, टोंक में नेवाई और उदयपुर में भामाशाह, गुडली, कलादवास और सुखेर सप्तिया। अब राजस्थान की जनगणना, जनसंख्या कितनी है? छह हजार पिचासी करोड़, देश में आठवां स्थान है। पुरुष जनसंख्या है तीन पॉइंट पचपन करोड़, इक्यावन पॉइंट छियासी प्रतिशत राज्य की कुल जनसंख्या का। महिला जनसंख्या तीन पॉइंट उनतीस करोड़, अड़तालीस पॉइंट चौदह प्रतिशत कुल जनसंख्या का। राज्य की दशकीय वृद्धि दर अर्थात 10 साल में वृद्धि इक्कीस पॉइंट तीन प्रतिशत, ग्रामीण दशकीय वृद्धि दर उन्नीस प्रतिशत, शहरी दशकीय दर उन्नीस उनतीस प्रतिशत। राज्य में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला बाड़मेर, जिसमें बत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत की वृद्धि होती है। राज्य में न्यूनतम दशकीय दशकीय वृद्धि दर वाला जिला गंगानगर, कितनी है? दस प्रतिशत। राज्य में वार्षिक वृद्धि दर अर्थात एक साल में दो पॉइंट एक तीन प्रतिशत। राज्य का सर्वाधिक वार्षिक वृद्धि दर वाला जिला बाड़मेर और न्यूनतम वार्षिक वृद्धि दर वाला जिला गंगानगर। जनसंख्या घनत्व पूछा जाए अर्थात एक वर्ग किलोमीटर में कितने लोग निवास करते हैं उसको जनसंख्या घनत्व कहा जाता है। राजस्थान का जनसंख्या घनत्व 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। देश में जनघनत्व की दृष्टि से राजस्थान का स्थान अठारहवां। राज्य के सर्वाधिक जनघनत्व वाले जिले जयपुर पाँच सौ पचानवे, भरतपुर पाँच सौ तीन और दौसा चार सौ छिहत्तर। इनका क्रम इंपॉर्टेंट है, आप क्रम याद रखें। राज्य के न्यूनतम जनघनत्व वाले जिले जैसलमेर सत्रह, बीकानेर अठहत्तर और बाड़मेर एक सौ बानवे। अब बात करते हैं राजस्थान का लिंगानुपात, तो कितना है? दो सौ अट्ठाईस प्रति एक हजार पुरुषों पर जो महिलाएं होती हैं वो कितनी है, इससे लिंगानुपात निकाला जाता है। तो 2001 में जनगणना हुई थी उसके अनुसार 921 था और 2011 में हुई उसके अनुसार 928। राज्य का देश में स्थान इक्कीसवां। राज्य के सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले डूंगरपुर नौ सौ चौरानवे, राजसमंद 990, पाली 987। मैं फिर से कह रहा हूं, क्रम इंपॉर्टेंट है, नंबर नहीं पूछेगा आपसे कोई भी, तो आप क्रम याद रखें। राज्य के न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिले धौलपुर, जैसलमेर, करौली। राज्य में ग्रामीण लिंगानुपात 933, कुछ जगह पर आपको नौ सौ तिरपन भी मिलेगा, तो जो भी आपको ऑप्शन में मिले दोनों सही होंगे। राज्य में नगरीय लिंगानुपात 914। राज्य का सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात वाला जिला पाली 1003। राज्य का न्यूनतम ग्रामीण लिंगानुपात वाला जिला धौलपुर, लिंगानुपात कितना है 841। राज्य का सर्वाधिक नगरीय लिंगानुपात वाला जिला टोंक, कितना नौ सौ पिचासी। राज्य का न्यूनतम नगरीय लिंगानुपात वाला जिला जैसलमेर 807। साक्षरता पूछी जाए तो राजस्थान की साक्षरता है छियासठ पॉइंट एक प्रतिशत। साक्षरता के मामले में राजस्थान का देश में स्थान छब्बीसवां, काफी नीचे है। राज्य का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कोटा छिहत्तर पॉइंट छः प्रतिशत। राज्य का न्यूनतम साक्षरता वाला जिला जालोर चौवन पॉइंट नौ प्रतिशत। राज्य का सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला झुंझुनू छियासी पॉइंट नौ प्रतिशत। राज्य का न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला प्रतापगढ़ उनहत्तर पॉइंट पाँच प्रतिशत। राज्य का सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला कोटा पैंसठ पॉइंट नौ प्रतिशत। राज्य का न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला जालोर अड़तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत। राज्य में ग्रामीण साक्षरता इकसठ पॉइंट चार और नगरीय साक्षरता उनहत्तर पॉइंट सात प्रतिशत, seventy nine point seven percent. Zero से छः आयु वर्ग वाले जो शिशु हैं वो कितने हैं? कुल जनसंख्या है एक सौ छः पॉइंट उनचास लाख। कुल जनसंख्या का प्रतिशत पंद्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला जयपुर और न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला जैसलमेर। शिशु लिंगानुपात आठ सौ अठासी, ट्रिपल एट आप याद रख सकते हैं। सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला बांसवाड़ा नौ सौ चौंतीस और न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला जिला झुंझुनू आठ सौ सैंतीस। सर्वाधिक नगरीय शिशु लिंगानुपात वाला जिला नागौर, न्यूनतम नगरीय शिशु लिंगानुपात वाला जिला धौलपुर। सर्वाधिक ग्रामीण शिशु लिंगानुपात वाला जिला बांसवाड़ा और न्यूनतम ग्रामीण शिशु लिंगानुपात वाला जिला झुंझुनू आठ सौ बत्तीस। अनुसूचित जाति, कुल अनुसूचित जाति एक सौ बाईस पॉइंट इक्कीस लाख। राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति का प्रतिशत सत्रह पॉइंट आठ प्रतिशत। सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला जयपुर, न्यूनतम अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला डूंगरपुर। सर्वाधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत पूछी जाए तो गंगानगर छत्तीस पॉइंट अट्ठावन परसेंट और न्यूनतम अनुसूचित जाति जनसंख्या प्रतिशत पूछी जाए तो डूंगरपुर तीन पॉइंट सात छः प्रतिशत। अनुसूचित जाति का लिंगानुपात नौ सौ तेईस, नौ सौ तेईस ग्रामीण और नौ सौ बाईस नगरीय। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला अनुसूचित जाति का तो राजसमंद और न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला धौलपुर आठ सौ तिरसठ।
ग्रामीण जनसंख्या में अनुसूचित जाति का प्रतिशत 18.5 और नगरीय जनसंख्या में 15.7। कुल साक्षरता उनसठ पॉइंट दो जीरो परसेंट, पुरुष साक्षरता तिहत्तर पॉइंट सतहत्तर प्रतिशत, महिला साक्षरता चौवालीस पॉइंट तिरसठ प्रतिशत। अनुसूचित जाति, राज्य में अनुसूचित जाति की जनसंख्या कितनी है? बानवे पॉइंट अड़तीस लाख। राज्य की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत तेरह पॉइंट पाँच प्रतिशत। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जिला उदयपुर, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जिला बीकानेर, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला बांसवाड़ा छिहत्तर पॉइंट चार प्रतिशत। अनुसूचित जनजाति का लिंगानुपात नौ सौ अड़तालीस, ग्रामीण लिंगानुपात नौ सौ इक्यावन, नगरीय लिंगानुपात आठ सौ तिरानवे। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला डूंगरपुर एक हजार, न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला धौलपुर आठ सौ बयालीस। कुल साक्षरता बावन पॉइंट चौवालीस प्रतिशत, पुरुष साक्षरता सड़सठ पॉइंट बासठ प्रतिशत और महिला साक्षरता सैंतीस पॉइंट सत्ताईस प्रतिशत। कार्यशील जनसंख्या, कार्यशील जनसंख्या दर तैंतालीस पॉइंट छः प्रतिशत है। पुरुष कार्यशील जनसंख्या दर है इक्यावन पॉइंट पाँच प्रतिशत, महिला कार्यशील जनसंख्या दर है पैंतीस पॉइंट एक प्रतिशत, नगरीय कार्यशील जनसंख्या दर है बत्तीस पॉइंट तीन प्रतिशत, ग्रामीण कार्यशील जनसंख्या दर है सैंतालीस पॉइंट तीन प्रतिशत। सर्वाधिक कार्यशील जनसंख्या दर है प्रतापगढ़ की पचपन पॉइंट पाँच प्रतिशत और न्यूनतम है जयपुर की सैंतीस पॉइंट दो प्रतिशत। तो ये थी जानकारी राजस्थान के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक थे उनके बारे में। मैं आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। <clears throat> अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल rajniti expert के ऊपर मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। आपकी एग्जाम से या वैकेंसी के रिलेटेड कोई भी न्यूज़ होती है या अपडेट होता है वो आपको इसी चैनल के ऊपर मिल जाएगा। और हमारी जितनी भी पीडीएफ हैं वो सारी आपको इसी चैनल के ऊपर मिल जाएंगी, तो आप उनको वहाँ से डाउनलोड करके अपने एग्जाम के समय में रिवाइज कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा लाइक, कमेंट और शेयर के माध्यम से बताइए। और आप नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि कोई भी नया वीडियो आए तो आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना हो। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।